Steel Authority of India इस कंपनी का लेटेस्ट अपडेट्स आया है तो हम बात करने वाले हैं उनके अपडेट्स और न्यूज़ के बारे में। Steel Authority of India ये भारत की सबसे बड़ी स्टील बनाने वाली कंपनी है। ये कंपनी भारत के सात महारत्नों में से जो पब्लिक सेक्टर के महारत्न माने जाते हैं उनमें से एक है। तो ये कंपनी का अभी अगर मार्केट प्राइस देखा जाए तो वो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड चल रहा है, वन जीरो थ्री रुपीज़ पे। इनका मार्केट कैपिटल है forty two thousand five hundred and eighty five crore का। ये कंपनी पीएसयू में है, पब्लिक सेक्टर में आती है। और अभी इस कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है थर्टी टू पे चल रहा है, बहुत तगड़ा अर्निंग पर शेयर है। और P ratio price to earning बहुत ही कम है, थ्री पॉइंट टू टू। लेकिन पहली बात तो पी पीएसयू है, पीएसयू का जो पी रेशियो है वो कम ही रहता है। और दूसरी बात ये स्टील इंडस्ट्री में है तो स्टील इंडस्ट्री का भी पी रेशियो अभी तक कम ही चल रहा है। तो अगर इंडस्ट्री का पी रेशियो अगर देखा जाए तो फाइव पॉइंट एट टू पे चल रहा है। इस कंपनी का फेस वैल्यू अभी टेन है और डिविडेंड यील्ड तकरीबन 2.72% का डिविडेंड यील्ड है। अभी बात करते हैं इसके लेटेस्ट डिविडेंड के बारे में और देखते हैं ये कितना डिविडेंड देने वाली है। तो ये डिविडेंड का रिकॉर्ड डेट है 29 मार्च 2022, मतलब इसके पहले अगर आपके पास शेयर्स है तो आपको इसका डिविडेंड मिलेगा और वो मिलेगा 2.5 रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से, जो आता है 25% ऑफ फेस वैल्यू। इंटीन डिविडेंड है, साल के बीच में मिलने वाला है। और अगर इसकी हिस्ट्री देखा जाए तो 2021 में एक ही साल में उन्होंने तीन बार डिविडेंड दिया था, तो ये अच्छे खासा डिविडेंड देने वाली है, टू, टू परसेंट का डिविडेंड यील्ड है। तो ये था Steel Authority of India के बारे में। ऐसे वीडियो देखने के लिए और लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए मेरे सब्सक्राइब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करने को मत भूलिए और प्लीज़ करके लाइक कीजिए और ये वीडियो शेयर करते रहिए। आपका प्यार ही मेरा सब कुछ है। Thank you.